नमस्कार, आप सभी का स्वागत है StarCitynews में। मैं इस वक्त दिल्ली के रोहिणी विधानसभा जिला उत्तर पश्चिमी में मौजूद हूँ। साथ ही हमारे रोशन सिंह जी हैं, जो कि लगातार उपाध्यक्ष हैं जिला उत्तर पश्चिमी पूर्वांचल मोर्चा से। सर, लगातार आप जैसे तीन बार यहाँ के जिले में पूर्वांचल मोर्चा के उपाध्यक्ष रहे हैं सर, अभी दोबारा आपको पार्टी ने दोबारा जिम्मेदारी दी है, तो क्या मैसेज देना चाहेंगे सबसे पहले अपनी टीम को?
सबसे पहले तो StarCitynews के सारे दर्शकों को और आप सभी को हार्दिक धन्यवाद और बधाई।
जी।
मैं अपने दर्शकों को और अपने टीम के साथी को यही देना संदेश देना चाहूँगा कि आज के डेट में देख रहे होंगे कि हमारे जो प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उनके हाथों को मजबूत करना है।
जी सर। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल।
लोकसभा का चुनाव चरम पे है, बिगुल बज चुकी है चुनाव की और पार्टी का गठन अभी हुआ कुछ दिन, चंद दिनों पहले पार्टी का गठन हुआ है, जिला के पदाधिकारी घोषित हुए, प्रदेश के पदाधिकारी घोषित हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल बच्चों को। हम्म। बिल्कुल।
तो मैं उन सब नवनियुक्त पदाधिकारियों को भी धन्यवाद देते हुए मैं यही उनसे आग्रह करूंगा कि मोदी जी के हाथों को मजबूत करें।
जी।
पार्टी यहाँ से किसी को भी प्रत्याशी बना के भेजे, किसी भी लोकसभा क्षेत्र से, तो मोदी जी के हाथों को हमें मजबूत करना है।
जी बिल्कुल। सर, मजबूत किस तरह के किस तरीके से कर रहे हैं? जैसे
जैसे मैं पूर्वांचल मोर्चा में लगातार तीसरी बार जिले के उपाध्यक्ष पद पे फिर से नियुक्ति पार्टी ने हमें दिया है, उसके लिए मैं पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को बहुत बहुत धन्यवाद और आभार आभार प्रकट करना चाहता हूँ।
जी।
मैं अपने सारे पूर्वांचल, मैं पूर्वांचल क्षेत्र से आता हूँ।
बिल्कुल सर।
मैं पूर्वांचल के भाइयों को ये बोलना, कुछ पूर्वांचली भाई हमारे इधर उधर भटक गए, कभी कभी भटक जाते हैं।
भटक गए बिल्कुल।
मैं उनको, हमारी जो इस बार की टीम जो गठन हुई है उसमें यही हमारी सबसे मेन अहम भूमिका ये रहेगी कि जितने भी पूर्वांचल के क्षेत्र के लोग हैं वो एक साथ एक, एकजुट होकर अपना मत प्रतिशत जो शत प्रतिशत जो मत हो वो मोदी जी के पक्ष में जाए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी सर। जी।
जैसे आप देख रहे होंगे कि सात लोकसभा क्षेत्र है दिल्ली के अंदर में और पूर्वांचल की संख्या जो है चालीस परसेंट है।
सीट है बिल्कुल। बिल्कुल।
पूरे अगर दिल्ली की बात करें तो उसमें चालीस परसेंट है।
बिल्कुल।
मैं उत्तर पश्चिम लोकसभा की अगर बात करता हूँ, उत्तर पश्चिम जिले में तीन ऐसे विधानसभा हैं जो पूर्वांचल बाहुल्य है।
जी। अच्छा अच्छा।
जैसे बादली विधानसभा, उसमें छप्पन परसेंट पूर्वांचली हैं, लेकिन आज तक पूर्वांचल का कोई विधायक वहां से नहीं जीता।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। इसकी क्या सबसे बड़ी वजह क्या मानते हैं आप सर?
इसकी सबसे बड़ी वजह हमारी ये है कि पूर्वांचल के लोग इधर उधर भटक जाते हैं। पूर्वांचल के लोग एकजुट होकर काम मत नहीं देते हैं, एक दूसरे से मिल के काम करना।
ओके। ओके ओके।
जैसे आप पीछे देखे होंगे कि पीछे लगातार दो बार से विजय भगत जी पूर्वांचल क्षेत्र से आते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
विजय भगत जी को पार्टी ने प्रत्याशी बनाया। पार्टी ने पूर्वांचल की संख्या को देखते हुए, जनसंख्या को देखते हुए पार्टी तो अपना विश्वास जताती है उस पे, वो पूर्वांचल के कैंडिडेट पे, बस वो कैंडिडेट जिता के नहीं तो उसमें हम सब की नाकामी हो जाती है, क्योंकि हम लोग उसमें सफल नहीं होते हैं।
जताती है बिल्कुल। कैंडिडेट पे जी। हम्म हम्म। जी।
इस लो निगम में देखे होंगे कि लगभग छः से सात प्रत्याशी पार्टी ने दिया पूर्वांचल बाहुल से, लेकिन सबके सब चुनाव चंद वोटों से हार गए।
बिल्कुल सर। हार गए।
उसमें तो कहीं ना कहीं हमारे पूर्वांचल परिवार की कमी है। तो मैं उन अपने पूर्वांचल भाइयों से यही कहना चाहूँगा कि मोदी जी के हाथों को मजबूत करें।
हम्म हम्म।
प्रत्याशी चाहे कोई भी हो, नाराजगी हो सकती है, मतभेद हो सकता है, मनभेद ना करें।
बिल्कुल।
अच्छा, आप जो जुड़े हैं सर भारतीय जनता पार्टी में, आपकी जो जर्नी शुरुआत हुई भाजपा में, कैसे आना हुआ था?
मैं देखिए पीछे बिहार के एक ज़िले छपरा ज़िले के चिंतामनगंज परसा गांव का निवासी हूँ, गरखा प्रखंड के अंतर्गत ये आता है।
ओके ओके
मैं जब पढ़ाई कर रहा था स्कूल कॉलेज के उसमें, तब से मैं पार्टी के विचारधारा से जुड़ा हूँ।
ओके ओके छात्र संघ से ही सर?
छात्र संघ से ही मेरी पार्टी की विचारधारा से, जो भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा है शुरू से, मैं उनके विचारधाराओं से सहमत था और उनके विचारधाराओं पे ही काम करता था।
जी जी। हाँ जी।
मैं मैं स्कूल के टाइम से ही भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ।
जी। जी।
जब मैं 2007 में दिल्ली आया पढ़ाई करने के लिए, उस समय भी जब यहाँ पे चुनाव होते थे तो हमारे पास कोई दायित्व तो नहीं था, क्योंकि हम लोग पढ़ने के लिए आते थे।
नहीं था, ओके।
जब चुनाव होते थे जितना हो सकता था हम जाते थे पार्टी के लिए, लोगों का हाथ बटाते थे, काम करते थे। अब लगातार दस साल से, लगातार दस सालों से मैं दिल्ली में इसी रोहिणी क्षेत्र के अंतर्गत मैं Party की लगातार सेवा कर रहा हूँ।
Okay sir. Okay okay.
पीछे मैं जब पहली बार उपाध्यक्ष बना जिले के उत्तर पश्चिम में अजय सिंह के नेतृत्व में, तो उस समय हमें बवाना विधानसभा का प्रभारी बनाया गया।
जी जी। Okay okay.
वहाँ पे जब बवाना विधानसभा में लगातार मैं प्रवास किया, लगातार जे जे कॉलोनी में प्रवास किया, मेरा मेन फोकस होता है पूर्वांचली भाइयों को, क्योंकि हम पूर्वांचल मोर्चा के उपाध्यक्ष हैं और पार्टी ने नारा अब दे दिया पूर्वांचल चला मोदी के साथ।
पूर्वांचल भाइयों का, बिल्कुल बिल्कुल।
जो कल का कार्यक्रम आपने देखा होगा कि हमारी जिला कार्यालय पे मीटिंग हुई थी, लगभग 500 से ऊपर पूर्वांचल भाइयों को हमने बुलाया था।
कार्यक्रम जी। मीटिंग हुई थी जी। अच्छा।
जितने भी पूर्वांचल के लोग हैं, गणमान्य लोग हैं, उनको बुला के हम मंच के ऊपर उनको उनका स्वागत समारोह था, जिला पदाधिकारियों का स्वागत था, उसमें हमारे प्रदेश अध्यक्ष नीरज तिवारी जी भी आए थे।
स्वागत, ओके। Okay okay okay.
तो हम लगातार पार्टी के कदम से कदम मिलाकर पार्टी के लिए काम करते हैं, निष्पक्ष भाव से काम करते हैं, कोई अपना स्वार्थ नहीं होता हमारा, क्योंकि हम पार्टी के विचारधारा से, क्योंकि हमें ये हमारे दिमाग में ये रह रहा होता है कि हम जिसके लिए काम कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी ही नहीं परिवार है, और परिवार के मुखिया हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी हैं।
हम्म हम्म परिवार जी।
यशस्वी प्रधानमंत्री जी राष्ट्र के लिए लड़ रहे हैं, राष्ट्र का एक नया निर्माण हो रहा होगा, हो रहा है।
हम्म
आप देख रहे होंगे कि आज से 10 साल 15 साल पहले जो देश की स्थिति थी, आज वो स्थिति नहीं है। आज हमारी सनातन धर्म कहाँ से कहाँ, आज 550 वर्षों के बाद हमें वनवास के बाद राम मंदिर का राम मंदिर मिला, वो मोदी जी के नेतृत्व में मिला।
वनवास जी। सर मगर सवाल ये भी है, जैसे राम मंदिर का जो आप कहना चाह रहे हैं, ये भी एक मुद्दा सर, कहीं ना कहीं भाजपा इस मुद्दे को लेकर चुनाव लड़ने जा रही है सर।
देखिए, भाजपा इस मुद्दे को लेकर चुनाव बिल्कुल नहीं लड़ने जा रही है।
तब ये नारा चल रहा सर चार सौ के पार।
ये नारा बिल्कुल चल रहा है चार सौ के पार। मैं आपको राम मंदिर पे पहले दे देता हूँ कि पहले जब राम मंदिर की उद्घाटन जन जन्मभूमि, ओ राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा से पहले जब भूमि पूजन का काम हुआ, तब जो हमारे विपक्षी पार्टी हैं, पार्टियों ने क्या नारा दिया कि मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, कुछ नहीं करेंगे, ये ऐसा कुछ बोला गया।
राम प्राण प्रतिष्ठा जी। यस सर यस हम्म। बताएंगे।
लेकिन हमारी जो पार्टी है, हमारी जो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो सरकार काम कर रही है, उनका एक ही विजन था कि उन्होंने इतिहास को पढ़ा।
जी सर। हम्म।
इतिहास में कहीं ना कहीं उस समय राम मंदिर था, मुगल शासक के द्वारा राम मंदिर को विध्वंस किया गया, उसके बाद मस्जिद बनाया गया, तो उन्होंने वही किया और हमने राम मंदिर का डेट भी बताए, तारीख भी बताए और प्राण प्रतिष्ठा भी हो गई। अब आज पूरा विश्व देखा प्राण प्रतिष्ठा कैसे हुआ।
बिल्कुल सर। ठीक है वो बात।
अब नारा जो है, आपने, आपका सवाल था कि 400 पार।
हम्म।
देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी तब दो सीटें थी, उसके बाद लगातार हम बढ़ोतरी में हैं, ठीक है, काम कर रहे हैं। 2014 में हमें दो सौ बयासी सीटों के साथ लोगों ने, पूरे देश के लोगों ने मोदी जी के हाथ को मजबूत किया।
यस सर।
2019 में 303 सीटों के साथ मोदी जी ने वो किया।
हम्म।
गठ, मैं पूरा इंडियन अलायंस की बात कर रहा हूँ।
बिल्कुल।
इस बार मोदी जी का नारा है 400 पार।
चार सौ पार।
इसमें कहीं कोई संकोच नहीं है कि 400 पार हम नहीं कर रहे हैं।
जी।
मोदी जी ने अगर बोला है तो हम लोग, हम जैसे छोटे-छोटे कार्यकर्ताओं का यही वो है कि जितने सीट आए को प्रत्याशी हमारा एक ही है, कमल का फूल, कमल का फूल।
कमल का फूल है। सर इस बार आप जैसे कह रहे हैं कि मोदी जी का इस बार जो चल रहा है फैक्टर 400 के पार, और दिल्ली विधानसभा 2025 के चुनाव की बात करेंगे सर, लगातार आम आदमी पार्टी दिल्ली में शासन चला रही है, तो क्या लगता है नौ सालों में जो पूर्वांचल भाइयों के लिए या जो गरीब तबके के लोगों के लिए आज वो हर चीज़ की सहूलियत दे रही है, तो इस ग्राफ को किस तरह तोड़ेंगे दिल्ली में सर?
जी बिल्कुल। देखिए, आम आदमी पार्टी एक आई थी एक विचारधारा लेकर कि मैं ईमानदारी, ईमानदारी का काम करूंगा, ईमानदारी से काम करूंगा, ईमानदार बन के आऊँगा। लेकिन आज के डेट में आप भी देख रहे होंगे सबसे भ्रष्ट पार्टी वो निकल के आई है, ठीक है। आज मैं अभी थोड़ी देर पहले उनका एक प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था हमारे माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी का कि आ, केजरीवाल संघ दिल्ली चली, केजरीवाल संघ, ठीक है, दिल्ली केजरीवाल संघ चली।
हाँ जी। केजरीवाल जी। हम्म,
उन्होंने क्या किया, लोगों को सिर्फ भटकाया है।
हम्म,
ये बिजली फ्री, पानी फ्री। आ, मेरे पास जब हम लोग क्षेत्र में घूमते हैं तो हमारे पास हर तरह के, मेरे पास पचास ऐसे उदाहरण हैं कि ये जो बस्ती है, आप देखे होंगे बस्ती हमारे बगल में है, इस बस्ती में ऐसे पचास ऐसे मेरे पास उदाहरण हैं कि उनका भी बिजली का बिल पाँच पाँच हज़ार आया हो।
जी जी बिल्कुल। अच्छा, बस्ती के अंदर भी इस तरह का बिल आ रहा है सर?
जी, बस्ती के अंदर ही। अभी कुछ दिन पहले हम लोग पूर्वी दिल्ली में हमारे यशस्वी बड़े भाई मनोज तिवारी जी को पार्टी ने रिपीट किया है।
ओके। मनोज तिवारी जी।
सातों लोकसभा में एक सिंगल ऐसे पूर्वांचल के वो नेता हैं कि लोग लगातार तीसरी बार अपनी सीट बचाने में सफल रहे।
बिल्कुल बिल्कुल। तीसरी बार। बिल्कुल।
उनके क्षेत्र में एक कार्यक्रम था, दो दिन पहले हम लोग गए हुए थे।
Okay
वहाँ भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पचास पचास हज़ार बिजली का बिल आया हुआ है।
बिजली बिल आ रहा है, ओके।
किस बात का बिजली का बिजली फ्री? उनके घर में ना वॉशिंग मशीन है ना एसी है, तो मोबाइल चार्ज और उसके लिए थोड़ी।
अच्छा। फिर भी लगातार बिल आ रहे हैं सर।
देखिए, ये झूठ जुमलों की सरकार है। इन्होंने आज के डेट में देख रहे होंगे, मैं लोकतंत्र में, भारत की लोकतंत्र में पहली बार ऐसा देखा अपने होशो हवास में कि किसी भी प्रांत का स्वास्थ्य मंत्री जेल में है, शिक्षा मंत्री जेल में है, इनका इनके ऊपर डेली हर हमेशा सम्मन भेजे जा रहा है ईडी द्वारा, ये जा नहीं रहे हैं क्योंकि इनको डर है।
ओके सर।
संजय सिंह आके बोलते थे, आम आदमी पार्टी के माननीय नेता हैं, हमारे लिए माननीय ही हैं, कि अगर हमारा नाम कहीं घोटाला में आता है हमें पकड़ के दिखाओ।
जी बिल्कुल।
पार्टी ने उनको उन, ये ईडी ने, सॉरी ईडी ने, ईडी को सबूत भी मिला, सबूत मिला तभी वो जेल के अंदर गए।
ईडी ने जी। जी जी।
तो देखिए, ये भ्रष्टाचार, पूरी भ्रष्टाचार की पार्टी है। ये सिर्फ हमारे जो समाज के लोग हैं उनको इन्होंने भटकाया। अब आज के डेट में आप देखेंगे कि सारे लोग इनकी जो सच्चाई है सब जनता के सामने आ चुकी है। जनता के सामने ये मुंह दिखाने लायक नहीं रह गए। और इसी दिल्ली में पूरी आज अब क्या है, ये पहले क्या कहते थे कि कांग्रेस हिम्मत है ईडी को, सीबीआई को, तो सोनिया गांधी को जेल में डालो।
जी।
और आज देखिए इनका गठबंधन किसके साथ है, कांग्रेस के साथ है।
जी जी। हम्म,
आज दोनों लोग मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, किस लिए? कि भारतीय जनता पार्टी को हरा देना है। और मैं अभी दावे के साथ कह रहा हूं कि सात की सातों लोकसभा की सीट इस बार भी हम मोदी जी के झोली में डालने जा रहे हैं।
हरा देना है। अच्छा सर, आपकी अपनी क्या सेवा है? जैसे आप भारतीय जनता पार्टी से भी जुड़े हैं, इसके अलावा और कोई संस्था वंस्था से भी जुड़े हैं आप सर?
मैं पूर्वांचल महासंघ, हमारे बड़े भाई मनीष सिंह जी जी, उनके साथ मैं दिल्ली प्रदेश में मंत्री हूँ।
मनीष जी के साथ जुड़े हैं आप? Okay okay.
मैं उनके साथ भी लगातार काम करता हूँ। दिल्ली के विधानसभा में भी जब भी वो हमें याद करते हैं, सेवा का मौका देते हैं, मैं सेवा करने जरूर जाता हूँ।
ओके। और जनता के बीच में क्या उपस्थिति है आपकी सर? जनता में जो इतनी समस्याएं बनी हुई क्षेत्र में।
देखिए, जितनी जनता के पास, जो भी जनता जनार्दन हमारे पास समस्या लेके आती है, कोशिश मैं करता हूँ कि हर संभव यथासंभव। देखिए, होता क्या है कि अगर हम राजनीति से जुड़े हैं, किसी पार्टिकुलर पार्टी से जुड़े हैं, तो हमारे पास समस्याओं का अंबार आता है।
जी। आता है बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि शत प्रतिशत हंड्रेड में हंड्रेड सॉल्व हो जाए। कोशिश हमारी यही रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का समस्या का सॉल्व करके हम दे-, जैसे पीछे मैं, पीछे जब मैं उपाध्यक्ष था पिछला टर्म में, जब अजय सिंह हमारे अध्यक्ष हुआ करते थे, जिला अध्यक्ष, तो दीप बिहार एक कॉलोनी है बवाना के अंदर में, वहाँ पानी नहीं आता था, पानी वहाँ नहीं आता था।
जी। अच्छा। जिला अध्यक्ष जी जी। बिल्कुल है। हम्म। हम्म।
लोग टैंकर से आज पानी आया तो फिर पानी सात दिन बाद आएगा, दस दिन बाद आएगा। तो हमारी वहाँ मीटिंग हुई, हमें बुलाया गया, हम लोग गए, हमारे अध्यक्ष जी भी गए, महामंत्री जो भी थे सब लोग गए वहाँ।
ओके ओके। जी सर।
वहाँ मैंने मन से खुले ऐलान कर दिया, मैंने मन से ऐलान किया कि अगर मैं बात करता हूँ जो भी पदाधिकारी है जल बोर्ड के, अगर उनसे ये दो दिन के अंदर में ये समस्या सॉल्व नहीं होती है, मैंने मन से अपना नंबर दिया, ये नंबर नोट कीजिए, मुझे फ़ोन कीजिएगा, नहीं तो हम 500 लोगों के साथ चल के सेक्टर 17 जल बोर्ड के ऑफिस में धरना देंगे।
अच्छा। अच्छा। धरना देंगे।
और उसका नतीजा ये हुआ कि मेरी सभा हम लोग की वहाँ से ख़त्म हुई, अगले दो घंटे में टैंकर पहुँच गया।
हम्म।
टैंकर वाले का फ़ोन क्या आता है कि भाई साहब टैंकर कहाँ लगाना है, ठीक है।
अच्छा।
वो कह रहा है स्पॉट बताओ, मुझे एक्चुअली नहीं पता था कि टैंकर कोई स्पॉट पे लगता है क्या लगता है। मैं वहाँ के लोगों से पूछते, कह रहा है सर स्पॉट जान के क्या करोगे कि टैंकर तो अभी आना नहीं है, हमें टैंकर आपके पास दस मिनट में पहुँच रहा है।
जी। ओके।
तो देखिए हमारी जो ताकत होती है ना, जब हम एकजुट होते हैं तो ताकत से किसी को भी हम झुका सकते हैं।
बिल्कुल समाज में बिल्कुल।
तो इसलिए मैं हमेशा अपने जनता से भी आग्रह करना चाहता हूँ, लोगों से भी यही बोलता हूँ, जो भी हमारे पूर्वांचल के भाई हैं, कि एकजुट होके कहीं भी एकजुट होके एकमत करेंगे तो हमारी आज देखिए मनोज तिवारी जी 2014 में भी दिल्ली से सांसद बने, 2019 में भी सांसद बने, सात लोकसभा सांसद संसदीय क्षेत्र है दिल्ली के अंदर में।
बिल्कुल बिल्कुल। ओके। सांसद बने बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
एक उस इकलौते ऐसे कैंडिडेट हैं जो पार्टी ने उन पर भरोसा जताया है।
बिल्कुल सर।
पार्टी ने इसलिए भरोसा जताया कि उस क्षेत्र में लगा, वो क्षेत्र में लगातार काम करते हैं, लोगों के बीच रहते हैं,
हम्म
जो लोग समस्या लेके जाते हैं कोशिश करते हैं वो भी कि समस्या का जल्द से जल्द निपटारा किया जाए, तभी पार्टी उन पर भरोसा करके दोबारा होती है।
जी।
हमारी पहली ही जीत की शुभकामनाएं मैं मनोज तिवारी जी को देता हूँ।
ओके ठीक है सर। और कुछ मैसेज देना चाहेंगे रोशन जी कुछ लास्ट में कोई जनता में?
देखिए लोकसभा का चुनाव नज़दीक आ गया है, अभी इस लोकसभा में पार्टी ने घोषणा नहीं किया है कि हमारे कैंडिडेट कौन होंगे, लेकिन मैं सब लोगों को अपने सारे जनता जना जो भी city news StarCitynews देख रहे हैं, मैं उनसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहूँगा कि चाहे प्रत्याशी कोई भी आए, हमें समझना है प्रत्याशी हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, कमल का फूल है, उनके हाथों को मजबूत करना है, राष्ट्र निर्माण करना है।
बिल्कुल।
क्योंकि हम लोग ये देख, आज मैं सुबह न्यूज़ देख रहा था कि वर्ल्ड बैंक ने ये बोला है कि भारत के लिए वित्तीय वित्तीय संस्थाओं के लिए, बैंकों के लिए अच्छी खबर है। सारे वर्ल्ड में अभी आज के डेट में इकोनॉमिक क्राइसिस है और हमारा इकोनॉमिक धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो मोदी जी के नेतृत्व में बढ़ रहा है।
बढ़ रहा है जी।
तो मैं यही सब लोग से गुजारिश करूंगा कि दिल्ली की सातों की सातों लोकसभा की सीटें मोदी जी के झोली में डाल देना है।
बहुत बहुत धन्यवाद रोशन जी आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो ये हमारे सीधी बात रोशन सिंह जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।